Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 13 फरवरी 2024 और 13 फरवरी 2024 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप Current Affairs से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजिली दे पाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, हाल ही में दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग थीम के साथ विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया है? When was World Pulse Day celebrated recently with the theme Pulse Infertile Soil and People? First option है 9 फरवरी को, सेकेंड ऑप्शन है 10 फरवरी को, थर्ड ऑप्शन है 11 फरवरी को या फोर्थ ऑप्शन है 12 फरवरी को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 10 फरवरी को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। विश्व दलहन दिवस 10 फरवरी को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष 10 फरवरी को यह दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत 2019 में हुई थी और इस बार की जो इसकी थीम है दोस्तों वह क्या है? Pulse nourishing soil and people, दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग। 2016 में अंतर्राष्ट्रीय दलहन दिवस के रूप में पहली बार यह मनाया गया। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में भारत सरकार ने और किसे भारत रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की है? Recently to whom else did the government of India announce the award of Bharat Ratna? First option है पीवी नरसिम्हा राव, सेकेंड ऑप्शन है चौधरी चरण सिंह, थर्ड ऑप्शन है एम एस स्वामीनाथन या फोर्थ ऑप्शन है उपर्युक्त सभी।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के नज़रिए से इसका आंसर आप लोगों को मालूम होना चाहिए, तो कमेंट करिए और जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी। पीवी नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह और एम एस स्वामीनाथन, इन तीनों लोगों को भारत रत्न देने की घोषणा की गई है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारत सरकार ने तीन अन्य व्यक्तियों को भारत रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की। पीवी नरसिम्हा राव ये कौन थे? नौवीं प्रधानमंत्री थे। आधुनिक भारत के वास्तुकार के रूप में जाने जाने वाले राव ने 1990 के दशक की शुरुआत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। चौधरी चरण सिंह ये पांचवें प्रधानमंत्री बने। भारत के कृषि समुदाय के सच्चे चैंपियन के रूप में सम्मानित हुए। एम एस स्वामीनाथन यह हरित क्रांति के जनक के रूप में इनको यह अवार्ड से नवाजा जाएगा। वर्ष 2024 के लिए कुल पांच व्यक्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। हाल ही में कर्पूरी ठाकुर और लाल कृष्ण आडवाणी को भी भारत रत्न 2024 दिए जाने की घोषणा हुई थी। तो ठीक है दोस्तों, इसमें पांचों नाम नोट डाउन है जिनको भारत रत्न 2024 मिला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 9 फरवरी 2024 को कहां पर सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया गया? Where was the seventh Indian Ocean Conference organised on 9 February 2024? First option है डरबन दक्षिण अफ्रीका में, सेकंड ऑप्शन है रियाद यूएई में, थर्ड ऑप्शन है पर्थ ऑस्ट्रेलिया में, या फोर्थ ऑप्शन है नई दिल्ली भारत में। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, 9 फरवरी 2024 को कहां पर सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Perth Australia में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में किया गया है। यह 9 से 10 फरवरी 2024 तक चला। इसकी शुरुआत 2016 में हुई थी और इसके संबोधन करता है विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर। श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री पेनी वोंग और सिंगापुर के विदेश मंत्री डॉक्टर विवियन बालकृष्णन भी डॉक्टर जयशंकर के साथ शामिल हुए। और इसकी जो थीम है दोस्तों वह क्या है? Stable and sustainable Indian Ocean side, स्थिर और टिकाऊ हिंद महासागर की ओर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने एक सौ सैंतीस प्रकाश वर्ष दूर रहने योग्य क्षेत्र में सुपर अर्थ खोजा है? Which space agency recently discovered super earth in the habitable zone 137 light year away? First option है नासा ने, सेकेंड ऑप्शन है जाक्सा ने, थर्ड ऑप्शन है सी एन एस ए ने, या फोर्थ ऑप्शन है इसरो ने। बताइएगा फ्रेंड्स, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने एक सौ सैंतीस प्रकाश वर्ष दूर रहने योग्य क्षेत्र में सुपर अर्थ खोजा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, नासा ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। नासा ने एक सौ सैंतीस प्रकाश वर्ष दूर रहने योग्य क्षेत्र में सुपर अर्थ खोजा है। नासा ने exoplanet T O I seven one five B को रहने योग्य क्षेत्र के भीतर अपनी स्थिति के कारण संभावित रूप से रहने योग्य पाया है। T O I seven one five B एक छोटे लाल तारे की परिक्रमा करता है और पृथ्वी से लगभग एक दशमलव पाँच गुना चौड़ा है। ग्रह की अपने तारों से निकटता के परिणाम स्वरूप पृथ्वी के 19 दिनों के बराबर एक छोटा वर्ष बनता है। इससे इसका निरीक्षण इतना आसान हो जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए के अनुसार भारत कब तक दुनिया का सबसे बड़ा तेल मांग वृद्धि चालक बन जाएगा? According to the International Energy Agency IEA, when will India become the world largest oil demand growth driver? First option है 2027 में, सेकेंड ऑप्शन है 2030 में, थर्ड ऑप्शन है 2035 में, या फोर्थ ऑप्शन है 2038 में। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार भारत कब तक दुनिया का सबसे बड़ा तेल मांग वृद्धि चालक बन जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 2030 में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार भारत 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा तेल मांग वृद्धि ऑयल डिमांड ग्रोथ बन जाएगा।
इंडिया एनर्जी वीक 2024 में उजागर किया गया रुझान दुनिया भर में दूसरे सबसे बड़े कच्चे तेल आयातक के रूप में भारत के उद्भव को रेखांकित करता है। भारत का घरेलू तेल उत्पादन 2030 तक 22 परसेंट से घटकर पाँच सौ चालीस हजार बैरल प्रतिदिन तक पहुंचने की उम्मीद है। भारत ने 2030 तक तेल की मांग में लगभग 1.2 मिलियन बैरल प्रतिदिन की वृद्धि दर्ज करने का अनुमान लगाया है, जो वैश्विक लाभ का एक तिहाई से अधिक होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में कहां पर ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए मुफ्त बस यात्रा घोषणा की गई है? Where was free bus travel announced for the transgender community recently? First option है गोवा में, सेकेंड ऑप्शन है कर्नाटक में, थर्ड ऑप्शन है मुंबई में या फोर्थ ऑप्शन है दिल्ली में। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी दिल्ली में। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए मुफ्त बस यात्रा की घोषणा की है। इस निर्णय से दिल्ली की सार्वजनिक परिवहन प्रणाली में ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए पहुंचे और सुविधा बढ़ाने की उम्मीद है। इस पहल का उद्देश्य लिंग की पहचान की परवाह किए बिना सभी नागरिकों को समान अवसर और सहायता प्रदान करना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में ए आई I am S ने कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए किस ए आई प्लेटफॉर्म का अनावरण किया है? Which A I platform has recently been unveiled by A I I AIIMS for early detection for cancer? First option है आई ऑन्कोलॉजी डॉट ए आई ने, आई ऑन्को डॉट ए आई ने, थर्ड ऑप्शन है ए I dot oncology ने या फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ these. जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A I oncology dot A I. ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
एम्स दिल्ली ने सी डी ए सी पुणे के सहयोग से कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए आई ऑन्कोलॉजी डॉट ए आई का अनावरण किया। यह अत्याधुनिक तकनीकी भारत में कैंसर का शीघ्र पता लगाने पर ध्यान केंद्रित करती है, विशेषकर महिलाओं में प्रचलित स्तन और डिंब ग्रंथि के कैंसर। और सी डी ए सी का फुल फॉर्म है दोस्तों centre for development of advance computing. ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किस प्रसिद्ध संगीतकार को लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया? Which famous musician was recently awarded the Lakshmi Narayan international award? First option है सोनू निगम, सेकेंड ऑप्शन है प्यारे लाल शर्मा, थर्ड ऑप्शन है किशोर कुमार या फोर्थ ऑप्शन है आतिफ असलम। बताइएगा दोस्तों, हाल ही में किस प्रसिद्ध संगीतकार को लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B Pyare Lal Sharma ji को। चलिए आगे बढ़ते हैं और इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। प्रसिद्ध संगीतकार प्यारे लाल शर्मा को लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। प्यारे लाल शर्मा हिंदी सिनेमा के सबसे सफल संगीतकारों में से एक हैं। हाल ही में प्यारे लाल शर्मा को भारत के तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म भूषण 2024 से भी सम्मानित किया गया था। लक्ष्मी नारायण ग्लोबल म्यूजिक फेस्टिवल की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में डॉक्टर एल सुब्रमण्यम द्वारा की गई थी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, फरवरी 2024 में सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? Who won the SAFF under 19 women's championship title in February 2024? First option है भारत ने, सेकेंड ऑप्शन है बांग्लादेश ने, थर्ड ऑप्शन है उपरोक्त दोनों संयुक्त रूप से या फोर्थ ऑप्शन है जर्मनी ने। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, उपर्युक्त दोनों संयुक्त रूप से, मतलब भारत और बांग्लादेश दोनों ने यह अवार्ड जीता है। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं।
फरवरी 2024 में अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप का खिताब भारत और बांग्लादेश ने संयुक्त रूप से जीता है। इसका फिफ्थ संस्करण था दोस्तों। इसका आयोजन बांग्लादेश में हुआ था और यह 2 से 8 फरवरी 2024 तक चला था। मैच एक एक से बराबरी पर समाप्त हुआ और पेनल्टी शूटआउट 11-11 की बराबरी पर रहा। इसका निर्णय टॉस उछाल कर किया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे doctor Asghar Ali engineer life time achievement award प्रदान किया गया है? Who was recently named doctor Asghar Ali engineer life time achievement award has been awarded to. First option है डॉक्टर फेलेविया नरगिस को, सेकेंड ऑप्शन है डॉक्टर फेलेविया थर्गिस को, थर्ड ऑप्शन है डॉक्टर फलेविया सर्गिस को, या फोर्थ ऑप्शन है डॉक्टर फलेविया एगिन्स को। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number D doctor Flavia Agnes को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। मुंबई हाई कोर्ट की वकील एवं महिला कार्यकर्ता डॉक्टर फलेविया एगिन्स को central board of Dawoodi Bohra समुदाय द्वारा प्रदान किया जाने वाला प्रतिष्ठित award doctor Asghar Ali engineer life time achievement award से सम्मानित किया गया है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटों को आप लोग अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, इससे आपकी तैयारी और भी बेहतर होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।